हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Lokwani पाठशाला में। देखिए, profit Loss का हमारा चैप्टर चल रहा है। छह क्लास मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा चुका हूं। आज ये हमारी सातवीं क्लास है और हर बार मैं आप लोगों के लिए एग्जाम वाले क्वेश्चन ही लेकर आता हूं। तो आज हम ये चार क्वेश्चन करने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी किए शुरुआत करते हैं और पहला क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, ए ने एक पंखा एक हजार रुपये का खरीदा और बीस प्रतिशत लाभ पर बी को बेच दिया। बी ने दस प्रतिशत हानि पर वह पंखा सी को बेच दिया, तो सी ने पंखा कितने रुपए में खरीदा? देखिए, इन क्वेश्चन के अंदर एक सीक्वेंस चलती है। ए खरीदेगा, बी को बेच देगा, बी सी को बेच देगा, सी डी को बेच देगा। तो आपको इसी तरह की कुछ वैल्यू क्वेश्चन के अंदर दी जाती हैं। जैसे यहाँ पर आपको दिया गया ए ने पंखा एक हज़ार रुपये का खरीदा, तो ए की वैल्यू आपको दे दी। आपसे पूछा जा सकता है कि सी ने कितने में खरीदा, बी ने कितने में बेचा। तो ये सब हम इन क्वेश्चन के अंदर कैलकुलेट करेंगे। देखिए, दो तरीके से मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा। एक हम इसको हंड्रेड वाले कॉन्सेप्ट से करेंगे और फिर हम एक बार इसको फ्रैक्शन वाले मेथड से करेंगे। ठीक है, तो जो आपको तरीका बेहतर लगे उससे आप क्वेश्चन को कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्वेश्चन को करते वक्त ये देखना है कि आपको क्वेश्चन में कितने मेंबर दिए गए हैं। तो यहाँ पर कितने मेंबर दिए गए हैं, तो आप देख सकते हैं ए, बी और सी। ए ने बी को बेच दिया और बी ने सी को बेच दिया। तो जैसा मैंने बताया, हम हंड्रेड वाले कॉन्सेप्ट से करेंगे। तो हम सबसे पहले ये मान लेते हैं, इस वैल्यू को फिलहाल हम नहीं लेंगे। हम अपने पास से क्या मानेंगे कि ए ने कितने में खरीदा, ए ने पंखा सौ रुपये में खरीदा। तो बी को कितने पर दिया है, बीस प्रतिशत लाभ पर। तो भाई अगर सौ का बीस परसेंट कैलकुलेट करते हैं तो कितना आएगा, बीस ही आएगा। इसका मतलब बी को कितने पर बेच दिया, तो एक सौ बीस रुपये का बी को दे दिया। ठीक है, सौ पर बीस कैलकुलेट किया तो कितना आया, एक सौ बीस। आगे क्या हुआ, बी ने दस प्रतिशत हानि पर सी को बेच दिया। तो आपको ये नहीं करना कि आप एक सौ बीस में से दस को घटा के यहाँ पर एक सौ दस लिख दें। भाई ये जो कैलकुलेशन होती है वो ऐसी कैलकुलेशन केवल हंड्रेड पे होती है। बी ने सी को दिया है एक सौ बीस का दिया है, तो हमें देखना पड़ेगा कि अगर एक सौ बीस का दस परसेंट हम निकालें कि बी को कितनी हानि हुई। तो आप कैलकुलेट करेंगे तो आपको क्या पता लगा कि भाई बारह रुपये की बी को हानि हुई है। तो अगर बारह रुपये की हानि हुई होगी तो एक सौ बीस में से बारह को आप कम कर लें तो कितना बच जाएगा, एक सौ आठ। यानी बी ने सी को कितने का दिया है, एक सौ आठ का दिया है। एक बात मैं आप लोगों को और बता दूं कि किसी भी संख्या का अगर आपको दस परसेंट निकालना है तो आपको कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं होती। फॉर एग्जाम्पल आपके सामने लिखा मैंने तीन सौ पिछहत्तर और इसका मैं आपसे कहता हूँ इसका आप दस परसेंट निकाल दीजिए, तो आपको ये कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है। आप सिंपली क्या करिए, जो लास्ट वाली डिजिट है उसके पीछे यहाँ पर एक पॉइंट लगा दीजिए, तो यही क्या बन जाता है, यही आपका दस परसेंट बन जाता है। आपके क्वेश्चन में एक सौ बीस था, तो अगर मुझे इसका दस परसेंट निकालना होगा तो मैं यहाँ पर एक पॉइंट लगा दूं तो ये कितना बचा, बारह, क्योंकि ये तो जीरो है, बारह बचा, तो बारह को मैंने एक सौ बीस में से घटा दिया। तो आपके पास तीनों वैल्यू आ चुकी हैं, ए एक ए की वैल्यू सौ है, बी की वैल्यू एक सौ बीस है और सी की वैल्यू एक सौ आठ है।
अब आपसे पूछ अब आपको क्वेश्चन के अंदर क्या दिया गया है कि ए ने पंखा एक हज़ार का खरीदा, भाई हमारे अकॉर्डिंग कितने का खरीदा है, सौ का। तो आप बोल रहे होंगे सौ की वैल्यू कितनी है, तो सौ की वैल्यू है एक हज़ार। क्या पूछा है, सी ने पंखा कितने रुपए में खरीदा है, तो हमारे अकॉर्डिंग कितना है एक सौ आठ, तो आप एक सौ आठ का मान निकाल दीजिए। कैसे कैलकुलेट करेंगे, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट होगी, यहाँ से कितना बचा एक सौ आठ, यहाँ से कितना बचा दस, दोनों के आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये कितना आ जाएगा एक हज़ार अस्सी रुपये। यानी सी ने पंखा कितने में खरीदा है, एक हज़ार अस्सी रुपये में खरीदा है। तो ये तो हमारा है हंड्रेड वाला कॉन्सेप्ट। अब मैं आपको इसी क्वेश्चन को फ्रैक्शन वाले मेथड से बताता हूँ, एक बार आप इसको नोट कर लीजिए। चलिए फ्रैक्शन वाला मेथड देखते हैं। तो आपको काम वही करना है, आपके पास जितने मेंबर हैं सबसे पहले आप वो लिखेंगे। तो तीन मेंबर हैं ए बी और सी, और हम कैलकुलेशन करेंगे परसेंट पे, क्योंकि परसेंट से ही तो हम क्या बनाते हैं, फ्रैक्शन बनाते हैं। तो अगर आप बीस परसेंट की फ्रैक्शन ब्रेक करेंगे, भाई सबसे पहले ए ने बी को दिया और बीस प्रतिशत लाभ पर दिया, तो बीस प्रतिशत की फ्रैक्शन ब्रेक करेंगे तो कितनी हो जाएगी एक बटे पाँच। तो आप कुछ इस तरह से बोलेंगे कि ए ने पाँच का खरीदा और बी को कितने पर दे दिया, छः पर दे दिया। क्यों? क्योंकि लाभ है, हानि होती तो हम यहाँ पर एक कम करके चार लिखते, फिलहाल लाभ है तो पाँच में एक जोड़ा कितने हो गए छः। अब बी ने क्या किया, बी ने दस प्रतिशत हानि पर किसको दिया, सी को। तो आपको क्या करना है, आप दस परसेंट की फ्रैक्शन ब्रेक करेंगे तो ये कितनी होती है एक बटे दस, लेकिन इस बार क्या हुई है, हानि हुई है, और बी ने किसको दिया है, सी को। तो बी के पास पहले से कितना है छः, आप क्या करेंगे इसके नीचे आप कितना लिख दीजिए दस, यानी बी ने दस में खरीदा और हानि पर दिया, तो दस का दस परसेंट कितना होगा एक, एक कम में दिया तो यानी कितने में दिया, नौ में दिया। इस तरह से आप इसको लिखेंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं कि बी के पास जो वैल्यू है वो दो वैल्यू है, तो आपको क्या करना है, आपको इन दोनों वैल्यू को बराबर करना है। बराबर करने का तरीका तो ये मैं आपको पिछले क्लास में बता के आया हूँ। आप क्या कर सकते हैं, आप दस की मल्टीप्लाई ऊपर कर दीजिए और छः की मल्टीप्लाई नीचे कर दीजिए, तो ये कितना बन जाएगा, ये साठ बन जाएगा। एक और तरीका है आपके पास इस वैल्यू को बराबर करने के लिए, आप कोई ऐसा नंबर निकाल के लाइए जिससे ये दोनों वैल्यू बराबर हो जाए, छोटे से छोटा नंबर। तो आप देख सकते हैं कि अगर मैं ऊपर जो मल्टीप्लाई होगी वो यहाँ पूरे में होगी, अगर मैं ऊपर वाले पार्ट में पाँच से मल्टीप्लाई कर दूं और इस नीचे वाले पार्ट में यहाँ पर यहाँ पर मैं तीन से मल्टीप्लाई कर दूं, तो बेसिकली हमें इसको बराबर करना है। तो अगर हम इसको बराबर करेंगे तो छः की मल्टीप्लाई पाँच में होगी तो कितना बन जाएगा भाई, तीस बन जाएगा। यहाँ दस की मल्टीप्लाई तीन में होगी तो ये भी कितना बन जाएगा, तीस बन जाएगा। हो जाएंगे दोनों बराबर। तो हम कैसे भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं, किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, केवल हमें ये ध्यान रखना है कि हमें ये वैल्यू बराबर करनी है। तो फिलहाल ऊपर पाँच से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो वापस आप लिख सकते हैं ए बी और सी, तो ऊपर पूरी लाइन में मल्टीप्लाई होगी, तो पाँच से पाँच में मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा पच्चीस, पाँच से छः में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा तीस, इसका काम पूरा हो गया। अब आप नीचे मल्टीप्लाई कीजिए, तो तीन की मल्टीप्लाई आप दस में करेंगे, यानी आप बी वाली वैल्यू में कर रहे हैं, तो वो हम ऑलरेडी लिख चुके हैं, उसको दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है। अब आप सी के पास जाइए, तीन की मल्टीप्लाई आप नौ में करेंगे तो ये कितना हो जाएगा सत्ताईस। वापस आपके पास तीनों वैल्यू आ चुकी। आपको क्या दिया गया है, ए ने कितने में खरीदा, एक हज़ार में, हमारे अकॉर्डिंग कितना है पच्चीस, तो आप बोल सकते हैं कि पच्चीस का मान कितना हुआ, तो पच्चीस का मान एक हज़ार हुआ। आपको कितने का मान निकालना है, आपको सत्ताईस का मान निकालना है, तो सत्ताईस पे कैलकुलेट करेंगे, पच्चीस से काट लीजिए चार बार, पच्चीस चौका सौ, एक जीरो बच जाएगी। तो यहाँ से कितना बचा हुआ है सत्ताईस, यहाँ से कितना बचा हुआ है चालीस। आप कैलकुलेट करेंगे तो आपके पास यहाँ से भी कितना आंसर आ रहा है एक हज़ार अस्सी रुपये। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा कि फ्रैक्शन से हमें क्वेश्चन कैसे करना है। जो भी वैल्यू आपकी अलग अलग होंगी उसको आप मल्टीप्लाई वाले मेथड से बराबर करेंगे और फिर आप अपने आंसर तक पहुंचेंगे। तो चलिए एक बार सेकंड क्वेश्चन को भी समझ लेते हैं, आपको और बेहतर समझ में आएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, और दूसरे क्वेश्चन को भी हम दोनों तरीके से करेंगे। ए ने घड़ी खरीदी, लेकिन कितने की खरीदी ये आपको नहीं दिया गया। बी को बेच दी पच्चीस प्रतिशत लाभ पर, बी ने सी को बेच दी दस प्रतिशत हानि पर, और सी ने खरीदी कितने की खरीदी छह सौ पिछहत्तर रुपये में। तब आपसे पूछा गया है ए ने घड़ी कितने रुपए में खरीदी। तो जैसा मैंने आपको बताया, सबसे पहला काम आपको क्या करना है, जितने मेंबर आपको क्वेश्चन के अंदर दिए गए हैं वो आप लिखेंगे और आप मानेंगे कि ए ने घड़ी को कितने में खरीदा, तो सौ रुपये में खरीदा। बी को बेच दिया कितने पर, पच्चीस प्रतिशत लाभ पर, यानी कितने का बेच दिया होगा, तो सौ पर आप कैलकुलेट करेंगे एक सौ पच्चीस। आगे चलिए, बी ने सी को बेचा दस प्रतिशत हानि पर, तो अगर हानि पर बेचा होगा तो हमें यहाँ से कैलकुलेट करना है कि बी को कितनी हानि हुई, तो आपको एक सौ पच्चीस का दस परसेंट निकालना पड़ेगा। और अभी मैं आपको बताया कि दस परसेंट अगर आपको निकालना है तो आप क्या कीजिए, आप सिंपली लास्ट वाली डिजिट से पहले क्या लगा दीजिए, पॉइंट लगा दीजिए। तो ये आपका क्या बन गया, ये आपका दस परसेंट बन गया। और क्योंकि इस बार ये हानि है तो आपको एक सौ पच्चीस में से बारह पॉइंट पाँच को घटाना पड़ेगा, तो ये आपके पास कितना बच जाएगा, ये आपके पास बच जाएगा एक सौ बारह पॉइंट पाँच। क्वेश्चन पर चलते हैं। लिखा गया है सी ने कितने में खरीदा, छह सौ पिछहत्तर में। हमारे अकॉर्डिंग कितने में खरीदा है, एक सौ बारह पॉइंट पाँच में, तो यानी एक सौ बारह पॉइंट पाँच का मान कितना हुआ, छह सौ पिछहत्तर। क्या पूछा गया है, ए ने कितने में खरीदा, तो ए का हमारे पास कितना मान है सौ, सौ की वैल्यू आपको निकालनी है। कैसे कैलकुलेट करेंगे, देखिए मैं आपको नौ का एक रूल बता के आया हूं कि अगर किसी संख्या के अंकों का जोड़ नौ से कट जाए तो वो संख्या भी नौ से कट जाती है।
पाँच और दो सात और एक आठ और एक नौ, नौ से कट रहा है, सात और छः तेरह, तेरह और पाँच अट्ठारह, ये भी नौ से कट रहा है, तो आप इसको नौ से काट दीजिए, नौ ही कम नौ, दो बचेंगे, फिर आप दो उतारेंगे, नौ दूनी अट्ठारह, चार बचेंगे, नौ पंजे पैंतालीस। ये पॉइंट आप यहीं लगा कर रखिए, ठीक है। इसको कैलकुलेट करेंगे, नौ से काट लीजिए, नौ सत्ते तिरसठ, आपका चार बचेगा, नौ पंजे पैंतालीस, ठीक है। इस पॉइंट को हटा दीजिए और यहाँ पर एक जीरो बढ़ा दीजिए, तो क्या बन जाएगा एक सौ पच्चीस, यहाँ पर क्या बन जाएगा सात सौ पचास, नीचे कितना है हंड्रेड, और ये आपकी अब कैलकुलेशन बन गई। इसको आप पच्चीस से काट दीजिए, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, इसको आप काटेंगे चार बार कटेगा। पाँच से आप डेढ़ सौ को सात सौ पचास को काट दीजिए तो ये कितनी बार कटेगा, पाँच से आप काटेंगे पाँच ही कम पाँच, दो बचेंगे, पाँच पंजे पच्चीस, एक जीरो बच जाएगी, डेढ़ सौ बार ये कट जाएगा। तो यहाँ से कितना बचा एक सौ पचास, यहाँ से बचा चार, तो एक सौ पचास की अगर आप चार में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा छः सौ रुपये। यानी ए ने घड़ी को छः सौ रुपये में खरीदा था। अब अगर इसी को मुझे फ्रैक्शन वाले मेथड से करना है तो मैं क्या करूंगा, भाई सबसे पहले पच्चीस परसेंट की फ्रैक्शन ब्रेक कीजिए, तो पच्चीस परसेंट की फ्रैक्शन कितनी होती है एक बटे चार, तो आप लिख लीजिए ए बी और सी, यानी चार का खरीदा और कितने का बेच दिया, तो चार पर पच्चीस परसेंट लाभ यानी एक, चार पे खरीदा पांच का बेच दिया। बी ने क्या किया है, दस प्रतिशत हानि पर सी को दिया है, तो आप दस परसेंट की फ्रैक्शन ब्रेक करेंगे, कितनी हो जाएगी एक बटे दस, यानी बी ने दस का खरीदा और सी को कितने का दे दिया नौ का। हानि हो रही है तो वहां पे कम कर लेंगे। अब जैसा मैंने आपको बताया आपको ये वैल्यू बराबर करनी पड़ेगी, तो कैसे बराबर कर सकते हैं भाई, नीचे दस है ऊपर पाँच है, आप इसको बड़े आराम से दस बना सकते हैं इस वाले पाँच को। कैसे, आप इसमें दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो इस बार आपको नीचे मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है भाई, यहाँ आप दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये दस बन जाएगा, नीचे भी दस है, यही तो हमें चाहिए, हमें दोनों वैल्यू केवल बराबर करनी है। तो आप लिखेंगे ए बी और सी, तो आप मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई यहाँ पर भी होगी, तो दो की मल्टीप्लाई चार में करेंगे आठ बन जाएगा, दो की मल्टीप्लाई पाँच में करेंगे दस बन जाएगा। और अब आपको नीचे मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पर भी कितना है दस, तो यहाँ पर कितना बचा हुआ है नौ, क्योंकि हमने नीचे गुना नहीं करी है तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, वापस नौ को लिख देंगे। क्वेश्चन में क्या दिया गया है, सी ने खरीदा छह सौ पिछहत्तर का, हमारे अकॉर्डिंग कितने का खरीदा है नौ का, तो आप बोल रहे होंगे नौ का मान कितना हो जाएगा, तो नौ का मान हो जाएगा छह सौ पिछहत्तर। कितने का मान निकालना है आपको, आठ का मान निकालना है, कैलकुलेट कर लीजिए। देखिए नौ से काटेंगे, नौ सत्ते तिरसठ, चार बचेंगे, नौ पंजे पैंतालीस, यहाँ से आपके पास बचा पिछहत्तर, यहाँ से आपके पास बचा आठ, दोनों की आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये यहाँ से भी आपके पास कितना आ जाएगा, यहाँ से भी आपके पास आ जाएगा छह सौ रुपये। तो जो मेथड आपको बढ़िया लग रहा है वहां से आप इन क्वेश्चन को कर सकते हैं। चलिए तीसरा क्वेश्चन एक बार देख लेते हैं।
चलिए थर्ड वाला क्वेश्चन है, ए ने बी को कोई वस्तु बीस प्रतिशत लाभ पर दी, बी ने सी को दस प्रतिशत लाभ पर दी, सी सी ने डी को बारह सही एक बटे दो प्रतिशत लाभ पर दी और डी ने उसे खरीदा है उनतीस पॉइंट सात जीरो, ये पॉइंट है उनतीस पॉइंट सात जीरो रुपये में। तो पूछा गया है ए के लिए कॉस्ट प्राइस कितना है। तो इस बार आप देख सकते हैं कि इस क्वेश्चन में आपके पास कितने मेंबर हैं, तो इस क्वेश्चन में आपके पास चार मेंबर हैं। ठीक है, हमें वही काम करना है, पहले हंड्रेड वाले से करते हैं। तो आपने माना कि ए ने कोई भी वस्तु थी वो कितने में खरीदी है, सौ में। बी के पास कितने में चली गई, बीस प्रतिशत लाभ पर, तो यहाँ पर कितने में आ गई है, एक सौ बीस में। बी ने किसको दे दी, सी को, कितने पर दी है, दस परसेंट लाभ पर। तो अगर एक सौ बीस का दस परसेंट निकालूंगा तो वो कितना आ जाएगा, बारह। अभी मैं दोनों क्वेश्चन में आपको बता कर आ रहा हूँ। तो बारह लाभ है, तो लाभ है तो यहाँ पर कितने में पहुंच जाएगी, एक सौ बत्तीस में। भाई एक सौ बीस में आप बारह ऐड कर देंगे तो ये यहाँ पर कितने में आ गई, एक सौ बत्तीस में आ गई। सी ने डी को दी है बारह सही एक बटे दो परसेंट। अब जब भी आपके पास कुछ इस तरह की परसेंटेज आती है तो आपको कैलकुलेशन करने में दिक्कत आती है, लेकिन इसीलिए मैंने आपको फ्रैक्शन बताया है। तो आप बारह सही एक बटे दो का अगर फ्रैक्शन बनाते हैं तो वो कितना आता है, एक बटे आठ। तो चाहे तो आप किसी संख्या का बारह सही एक बटे दो निकालें या आप किसी संख्या का एक बटे आठ निकालें, वो दोनों ही क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो बेहतर है कि आप एक सौ बत्तीस का क्या निकाल लें, भाई बारह सही एक बटे दो परसेंट निकालने से अच्छा है कि आप उसका एक बटे आठ कैलकुलेट कर लीजिए, तो आपको ये पता लग जाएगा कि वस्तु पर कितना लाभ हुआ है, क्योंकि लाभ पर बेची गई है। कैलकुलेट करेंगे तो आठ से घटेगा, आठ ही कम आठ, पाँच बचेंगे, यहाँ से दो बचेगा, आठ छः अड़तालीस, चार बच जाएगा, पॉइंट लगाएंगे, जीरो उतारोगे, आठ पंजे चालीस, यानी सोलह पॉइंट पाँच रुपये का क्या हुआ है, लाभ हुआ है। भाई कैलकुलेशन आपको आनी चाहिए, कैलकुलेशन आपकी तभी बढ़ेगी जब आप क्वेश्चन करेंगे। तो सोलह पॉइंट पाँच का आपको लाभ हुआ, एक सौ बत्तीस आप यहाँ तक आ चुके हैं, इतना लाभ और हुआ तो ये भी आप इसमें जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा, एक सौ अड़तालीस पॉइंट पाँच। एक सौ बत्तीस में ये सोलह पॉइंट पाँच और प्लस कर दिए तो कितना हो गया, एक सौ अड़तालीस पॉइंट पाँच हो गया। डी ने खरीदा कितने में है, उनतीस पॉइंट सत्तर में। हमारे अकॉर्डिंग कितने में खरीदा है, एक सौ अड़तालीस पॉइंट पाँच में। तो एक सौ अड़तालीस पॉइंट पाँच का मान कितना हुआ, उनतीस पॉइंट सत्तर। कितने का मान निकालना है आपको, सौ का मान निकालना है। कैलकुलेशन कर लीजिए। देखिए यहाँ कैलकुलेशन थोड़ी टिपिकल है। सबसे पहले यहाँ पर एक जीरो बढ़ाएं और इस पॉइंट से ये पॉइंट हटा दें, क्योंकि यहाँ भी दो अंक हो गए और यहाँ पर भी दो अंक हो गए। ठीक है, अब आप जीरो से जीरो कैंसिल आउट कर दीजिए, तो यहाँ पर कितना बचा, चौदह सौ पिचासी।
इधर कितना बचा है दो सौ सत्तानवे, नीचे आपके पास कितना बचा है हंड्रेड। ये आपको कैलकुलेट करना है। देखिए कैसे कैलकुलेट करेंगे, वापस आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दोबारा से नौ वाला रूल लग रहा है। चार और एक पाँच, आठ और पाँच तेरह और पाँच कितने हो गए अट्ठारह, नौ और दो ग्यारह और सात कितने हो गए अट्ठारह। वापस आप इसको नौ से काट दीजिए, नौ से काटेंगे नौ ही कम नौ, पाँच बचेंगे, आठ उतारेंगे नौ छिक चौवन, फिर आप पाँच उतारेंगे तो नौ पंजे पैंतालीस। इसको कैलकुलेट करेंगे नौ तिया सत्ताईस, दो बचेंगे नौ तिया सत्ताईस, कितनी बार कट गया तैंतीस बार। तैंतीस से आप एक सौ पैंसठ को काटेंगे तो ये पांच बार कटेगा, तैंतीस पंजे होते हैं एक सौ पैंसठ। पाँच से आप सौ को काट दीजिए कितनी बार कटेगा बीस बार, तो यहाँ से केवल बीस ही बचा। यहाँ पर सब खत्म हो चुका, यहाँ पर सब खत्म हो चुका है, केवल बीस बचा है। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर कितना आ रहा होगा बीस रुपये, यानी बीस रुपये में ए ने वो वस्तु क्या की थी, खरीदी थी। I hope कि आपको समझ में आया हो। केवल इस क्वेश्चन के अंदर थोड़ी कैलकुलेशन है और वो इसलिए है क्योंकि जितने आपके मेंबर बढ़ते जाएंगे उतनी ही आपकी कैलकुलेशन बढ़ती चली जाती है। चलिए एक बार इसी क्वेश्चन को फ्रैक्शन वाले मेथड से हम देखते हैं। चलिए अगर फ्रैक्शन से करना हो तब क्या करेंगे, तो भाई हमें सबसे पहले क्या काम करना है, हमें सबसे पहले चार मेंबर को लिख लेना है ए बी सी और डी। ठीक है, बीस परसेंट लाभ है तो बीस परसेंट की फ्रैक्शन ब्रेक करेंगे, कितनी हो जाएगी एक बटे पाँच, यानी ए ने पाँच का खरीदा और बी को छः का बेच दिया। फिर बी ने सी को कितने पर बेचा है दस परसेंट लाभ पर, तो दस परसेंट की फ्रैक्शन ब्रेक करेंगे एक बटे दस, यानी बी ने दस का खरीदा और सी को ग्यारह का बेच दिया। तो आप ध्यान रखिए जब आप इस क्वेश्चन को फ्रैक्शन वाले मेथड से करते हैं तो आप क्या करेंगे, फोर्थ वाले मेंबर पर जाने से पहले, यानी इस वाले मेंबर पर जाने से पहले आप इस वैल्यू को बराबर कर लेंगे पहले ही, उसके बाद आप अगले मेंबर पर जाएंगे। तो उस वैल्यू को आप कैसे बराबर कर सकते हैं, भाई यहाँ पर दस है, यहाँ पर छः है, अभी हम पहले वाले क्वेश्चन में करके आए हैं। अगर मैं यहाँ पर पाँच से मल्टीप्लाई कर दूँ और यहाँ पर तीन से मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये कितना हो जाएगा, ये भी तीस हो जाएगा, ये भी तीस हो जाएगा, दोनों बराबर हो जाएंगे। तो अभी आप केवल ए बी और सी को लिखिए, तो पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे ये बन जाएगा पच्चीस, पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे ये बन जाएगा तीस। नीचे मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो यहाँ पर तो जरूरत है नहीं क्योंकि बी पहले ही तीस बन चुका, यहाँ से तीन से ग्यारह मल्टीप्लाई करेंगे तो सी कितना बन जाएगा तैंतीस। अब आप आइए डी के पास, सी ए बी ये तीनों आपके बराबर हो चुके हैं। डी के पास आएंगे तो आपने क्या पढ़ा, सी ने डी को बारह सही एक बटे दो प्रतिशत लाभ पर दिया, और अभी आप बारह सही एक बटे दो प्रतिशत की फ्रैक्शन निकाल के आ रहे हैं तो वो कितनी होती है एक बटे आठ, यानी अगर सी की बात करें तो उसने आठ में खरीदा होगा और कितने का बेचा होगा, नौ का बेचा होगा।
अब आपको लगेगा कि मुझे वापस ये वैल्यू बराबर करनी पड़ेगी, तो देखिए अगर हम क्वेश्चन को देखें तो वहां हमसे केवल ये पूछा गया है कि ए का कॉस्ट प्राइस कितना है। वैल्यू तो हमें बराबर करनी है, लेकिन हमसे केवल एक तो ए की वैल्यू पूछी गई है और हमें किसकी वैल्यू दी गई है, हमें डी की वैल्यू दी गई है। तो ना तो मुझे बी का कुछ काम है और ना मुझे सी का कुछ काम है, मुझे केवल ए और डी चाहिए। तो आपको मल्टीप्लाई तो करनी पड़ेगी भाई, ये वैल्यू तो आपको बराबर करनी है। आपको आठ की मल्टीप्लाई ऊपर करनी है और तैंतीस की मल्टीप्लाई आपको नीचे करनी है। यानी इस वाली लाइन में आप किससे मल्टीप्लाई करेंगे, आठ से, और इस वाली मल्टी यहाँ पर आप किससे मल्टीप्लाई करेंगे, तैंतीस से, तभी तो ये वैल्यू बराबर होगी। लेकिन आप ना तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करें ना आप यहाँ पर मल्टीप्लाई करें, क्योंकि हमें केवल ए चाहिए। तो आठ की मल्टीप्लाई डायरेक्ट ए में कर दीजिए, तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आठ पंजे चालीस, आठ दूनी सोलह और चार कितने हो जाएंगे, बीस। ठीक है, तो आपके पास ए डायरेक्ट कितना आ चुका, दो सौ आ चुका। एक आपको डी की वैल्यू चाहिए, तो डी की वैल्यू आपको यहाँ से मिलेगी। भाई नौ की मल्टीप्लाई अगर मैं तैंतीस में करूंगा तो डी कितना आ रहा है, नौ तिया सत्ताईस, नौ तिया सत्ताईस और दो कितने हो गए, उनतीस। तो आप देख सकते हैं कि आपको क्वेश्चन में केवल इन्हीं दो वैल्यू की जरूरत है, ए और डी की, ना आपको बी चाहिए ना आपको सी चाहिए। तो आप क्या कर सकते हैं, आप केवल उसी वैल्यू को ले सकते हैं जिसकी क्वेश्चन में डिमांड है। ठीक है, क्या कहा गया है, डी ने खरीदा उनतीस पॉइंट सात जीरो का, हमारे अकॉर्डिंग कितने का खरीदा है, दो सौ सत्तानवे का, यानी दो सौ सत्तानवे का मान कितना हो जाएगा, उनतीस पॉइंट सात जीरो। किसका मान निकालना है आपको, दो सौ का मान निकालना है, तो कैलकुलेट कर लीजिए। दो सौ का मान निकालना है तो आप इसको कैलकुलेट करेंगे कितनी बार कट रहा है, तो ये इससे कटेगा पॉइंट वन जीरो बार। ठीक है, पॉइंट वन जीरो बार कटेगा, क्योंकि दो सौ सत्तानवे एकम दो सौ सत्तानवे जब आप चलाएंगे तो बीच में क्या आ रहा है, यहाँ पर पॉइंट आ रहा है, तो पहले पॉइंट आ जाएगा। ठीक है, तो एक बार वैल्यू चलेगी और फिर क्या बच जाएगी, ये जीरो बच जाएगी। तो यहाँ से कितना बचा, पॉइंट वन जीरो, यहाँ से कितना बचा, दो सौ। जब आप इनकी मल्टीप्लाई आपस में करेंगे तो यहाँ से भी आपका आंसर कितना आएगा, यहाँ से भी आपका आंसर बीस रुपये आएगा। चलिए फोर्थ वाला क्वेश्चन देखते हैं। लिखा है ए ने एक मोबाइल अड़तालीस सौ साठ रुपये में उन्नीस प्रतिशत हानि पर बी को बेचा। बी ने सी को ऐसी कीमत पर बेचा कि ए को सत्रह प्रतिशत का लाभ हो, तब बी का लाभ प्रतिशत कितना है। देखिए भाई, क्वेश्चन की लैंग्वेज को आप पढ़ना सीखें। जब आप क्वेश्चन की लैंग्वेज को पढ़ेंगे तभी आपको क्वेश्चन करने का तरीका समझ में आएगा। तो आपको इस क्वेश्चन की लैंग्वेज को देख के घबराना नहीं है कि ये क्वेश्चन कैसे होगा, वैसे ही होगा जैसे अब तक के क्वेश्चन हुए हैं। आपको सबसे पहले मेंबर लिखने हैं और ये मान लेना है कि ए ने कितने में खरीदा, सौ में। तो अगर सौ में खरीदा होगा तो उन्नीस प्रतिशत हानि पर बी को बेच दिया, तो सौ पे अगर उन्नीस प्रतिशत की हानि हुई तो ये कितना बच गया, इक्यासी, यानी इक्यासी। अब आगे क्या कहा गया है, बी ने सी को ऐसी कीमत पर बेचा कि ए को सत्रह प्रतिशत का लाभ हो, तो ये बहुत आसान है। कैसे आसान है भाई, हमें ए को सत्रह प्रतिशत का लाभ कराना है। तो ए को सत्रह प्रतिशत का लाभ कब होगा, जब ए किसी वस्तु को एक सौ सत्रह में बेच दे। तो यही कहा गया है, बेची तो बी ने सी को है, लेकिन प्रॉफिट की तुलना कहाँ से कर दी गई, ए से। और ए को कितना लाभ हो रहा है, सत्रह प्रतिशत का लाभ हो रहा है। तो अगर मैं यहाँ पर एक सौ सत्रह लिख देता हूँ तो आप देख सकते हैं बी ने सी को ऐसे लाभ पर बेचा है कि ए को कितना लाभ हो रहा है, सत्रह परसेंट का लाभ हो रहा है। तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं कितना लाभ हुआ ए को, सत्रह प्रतिशत का। तो बहुत आसान है। अब आपसे क्या पूछा गया, बी का लाभ प्रतिशत आपको निकालना है। तो देखिए आप नोट कर सकते हैं कि इस क्वेश्चन में आपको अड़तालीस सौ साठ का कुछ भी काम नहीं है। तो कभी कभी एग्जाम के अंदर ऐसे क्वेश्चन भी आ जाते हैं जहां आपकी ये रियल वैल्यू आपको इसकी जरूरत नहीं पड़ती है। क्यों? क्योंकि केवल लाभ की प्रतिशतता पूछी गई है। भाई अगर पूछा जाता कितने में खरीदा कितने में बेचा, तब हमें इस रेट की जरूरत थी, लेकिन अगर ये केवल हमें लाभ प्रतिशत निकालना है तो वो हम यहाँ से भी कैलकुलेट कर सकते हैं। देखिए आप क्या कहेंगे, इक्यासी का खरीदा और सी को कितने का बेच दिया, एक सौ सत्रह का, तो कितने का लाभ हुआ, तो आप कैलकुलेट करेंगे छत्तीस का लाभ हुआ। एक सौ सत्रह में से इक्यासी को माइनस कर लेंगे। लाभ या हानि कहाँ पर कैलकुलेट होगी, तो कॉस्ट प्राइस पर होगी। मल्टीप्लाई आप किससे कर देंगे, हंड्रेड से कर देंगे। कैलकुलेट करेंगे, ये कट जाएगा, नौ से काट लीजिए, नौ चौक छत्तीस, इसे आप नीचे काटेंगे तो नौ बार कटेगा। सौ की मल्टीप्लाई चार में कर देंगे तो कितना आ जाएगा, चार सौ बटे नौ, और क्योंकि ये प्रतिशत है तो यहाँ पर भी क्या आ गया, प्रतिशत। अगर आप इस क्वेश्चन को फ्रैक्शन से करेंगे तब भी आपको यही तरीका लगाना है। कारण भाई उन्नीस प्रतिशत हानि, तो उन्नीस प्रतिशत हानि में आप जब उन्नीस की फ्रैक्शन ब्रेक करेंगे तो यही वैल्यू आएगी, ये वैल्यू कटेगी नहीं। तो आप क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे सौ का खरीदा, तो जब आप यहाँ सौ लिख ही रहे हैं तो इसका मतलब इस वाले क्वेश्चन में आपका फ्रैक्शन वाला मेथड भी किससे किसके बराबर हो गया, वो आपका सौ वाले कॉन्सेप्ट के बराबर हो गया। तो चलिए भाई, आज हमारी ये सातवीं क्लास भी कंप्लीट होती है। लगभग हमारा ये चैप्टर एक तो क्लास और चलेगा, उसके बाद हमारा ये profit Loss का चैप्टर भी खत्म हो जाएगा। तो आप बढ़िया से क्वेश्चन को करते रहिए। जो भी आपके डाउट आ रहे हैं वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं। इन क्वेश्चन की आप अच्छे से बुक से प्रैक्टिस कीजिए, जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतनी ही आपकी क्वेश्चन को करने की स्पीड बढ़ेगी। तो चलिए फिलहाल आज की क्लास में इतना ही है। और अगर अब तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को Subscribe करें, जिससे आपको हर आने वाली क्लास टाइम से मिलती रहे और आप चैनल से जुड़े रहें। तो चलिए फिलहाल के लिए इतना ही है। Thank you.